नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। किस महीने में जन्मे बच्चे सबसे भाग्यशाली होते हैं? देखिए, किस्मत ज्ञान और कर्म पर निर्भर करता है। चाहे आप किसी भी महीने में जन्म लें, लेकिन आपका ज्ञान सही है, आप सही तरीके से अर्जित करते हैं, सही काम करेंगे तो भाग्यशाली बनेंगे। लेकिन कभी-कभी भाग्य का साथ जन्मजात प्राप्त होता है। किस महीने में जन्मे बच्चे सबसे ज़्यादा जल्दी जीवन में सफल होते हैं, भाग्यशाली होते हैं? तो चलिए शुरुआत करते हैं। जनवरी महीने में जन्मे बच्चे कैसे होते हैं? आमतौर पर बहुत मेहनती होते हैं जनवरी के महीने में जन्म लेने वाले बच्चे, और छोटी उम्र से ही अपनी किस्मत बनाने में लग जाते हैं। जिस बच्चे का जन्म फरवरी के महीने में होता है, ये किसी पर भी भरोसा नहीं करते। इसी कारण इनके साथ धोखा तो होता है, लेकिन जीवन में सफलता ये अपनी कड़ी मेहनत से अपना किस्मत स्वयं लिखने पर भरोसा करते हैं, यानी खुद पर भरोसा करके खुद ही अपनी किस्मत बनाते हैं और किसी पर भरोसा करना इन्हें पसंद नहीं, या फिर धोखा खाने के बाद ये भरोसा करना ही छोड़ देते हैं। तो फरवरी के महीने में जन्म लेने वाले बच्चे अपना भाग्य का निर्माता खुद होते हैं। जिस बच्चे का जन्म मार्च के महीने में होता है, मार्च के महीने में जो बच्चे जन्म लेते हैं उनके अंदर थोड़े क्रोध होता है थोड़ा, और ये अपनी किस्मत बनाने के लिए किसी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। मार्च में जिनका जन्म होता है, ये नुकसान पहुंचाने का मतलब ये अपने आप को बेहतर बनाने के लिए कुछ भी कर गुजरते हैं। ये भी नहीं देखते कि सामने पहाड़ है या नदी झरने हैं, यानी जो ठान लिया सो ठान लिया। जिस बच्चे का जन्म अप्रैल के महीने में होता है, ऐसे बच्चों का व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा होता है। यह केवल अपने फायदे के बारे में सोचते हैं, कई बार तो गलत कदम भी उठा लेते हैं और किसी के नहीं होते ऐसे लोग सगे। सफलता प्राप्ति ये सरलता से कर लेते हैं, बहुत शक्तिशाली होते हैं, लेकिन कई बार अप्रैल के महीने में जन्म लेने वाले बच्चों के जो भाग्योदय है, इनमें अपने ही लोग यानी कि नुकसान पहुंचाने का प्रयास करते हैं। तो अप्रैल के महीने में जन्म लेने वालों को घर से दूर जाकर ज़्यादा सफलता मिलता है और अपनों से थोड़ा सावधान रहना चाहिए, यानी करीबी रिश्तेदार से। जिस बच्चे का जन्म मई के महीने में होता है, बड़े ही भोले भाले होते हैं, किसी की भी मदद हमेशा करने के लिए आगे रहते हैं, लेकिन कई बार इमोशनली लोग इनको ब्लैकमेल करते हैं, यानी इनके साथ लाइफ में बहुत धोखा होता है, क्योंकि बहुत ही सरल स्वभाव के होते हैं मई में जन्म लेने वाले बच्चे।
जो लोग जून में जन्म लेते हैं बहुत ही शांत, स्थिर स्वभाव के, कम बोलने वाले होते हैं और ये दुनिया के कल्याण के रास्ते पर चलते हैं। कई बार धोखा खाने के बाद ये अपना रास्ता बदल लेते हैं, कई बार गलत रास्ते पर चले जाते हैं। तो जून में जन्म लेने वाले बच्चे बहुत भोले भाले, शांति प्रिय होते हैं। इन्हें किसी से झगड़े लड़ाई करना पसंद नहीं। ये बहुत बुद्धिमान, बहुत ज्ञानवान होते हैं। और ये इन ये जो बच्चे होते हैं जून के महीने में जन्म लेने वाले, ये अपनी किस्मत हर कदम पर, वैसे तो इनको धोखा ज़्यादा मिलता है, लेकिन अपनी किस्मत खुद बनाते हैं, अपना भाग्य का निर्माण स्वयं करते हैं। तो जून में जन्म लेने वाले बच्चे बेहतर होते हैं, लेकिन इनको दो बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला तो जैसे कि आप कम बोलते हैं, अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी कड़वाहट शब्दों में झलकता है, बस वो आपको नहीं करना है, शब्दों में मीठापन रखें। जो बच्चे जुलाई के महीने में जन्म लेते हैं बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, इनका व्यक्तित्व तो बहुत ही सरल होता है, इनकी लाइफ स्टाइल बहुत सुखद होता है, हमेशा दूसरों की खुशी में अपनी खुशी ढूंढ लेते हैं। तो जुलाई में जन्मे जो बच्चे होते हैं दूसरों की खुशियों में, यानी कि आप हर पल को एंजॉय करना, अगर हम शब्दों में, सरल शब्दों में कहें तो हर पल को एंजॉय करना जानते हैं और टेंशन नाम की चिड़िया आपकी डिक्शनरी में है ही नहीं। मस्त मौला होते हैं, खुश मिजाज होते हैं। जिस बच्चे का जन्म अगस्त के महीने में होता है दूसरों के कल्याण करने के लिए होते हैं, सबकी हेल्प करने वाले, माता-पिता के लिए भाग्यशाली होते हैं और ये बच्चे दुनिया भर में ख्याति बटोरते हैं। हर किसी की दुआएं इनके साथ होती है। माता-पिता के भक्त भी होते हैं और माता-पिता का बहुत ज़्यादा ये सेवा करते हैं, उनके बहुत ज़्यादा दिल के करीबी होते हैं। बस इनमें क्या होता है, थोड़े मुंहफट होते हैं, आपको ये नहीं करना चाहिए और अपने माता-पिता का थोड़ा सा आप ज़्यादा रिस्पेक्ट करें। तो वैसे अगस्त के महीने में जन्म लेने वाले बच्चे भाग्यवान होते हैं। सितंबर के महीने में जो लोग जन्म लेते हैं बहुत सरल स्वभाव के होते हैं, बहुत अच्छे स्वभाव के होते हैं, ईश्वर पर भरोसा रखने वाले होते हैं, छल कपट इनको आता नहीं, निश्चल होते हैं और सारे फल की चिंता ईश्वर पर छोड़ देते हैं, यानी ये ज़्यादा टेंशन लेते नहीं, मस्त मौला होते हैं, भगवान पर भरोसा रखने वाले और सही रास्ते पर चलने वाले होते हैं सितंबर के महीने में जन्म लेने वाले बच्चे।
सरल, सीधे और स्वभाव के बहुत ही खूबसूरत। जिस बच्चे का जन्म अक्टूबर में होता है, इनके माता पिता, भाई बहन, पत्नी, पुत्र जैसे परिवार के सभी लोग इन पर गर्व महसूस करता है। कहने का तात्पर्य, अक्टूबर में जन्म लेने वाले बच्चे अपने लाइफ में कुछ कर गुजरते हैं, बड़ा ओहदा, बड़ा पद, यानी इनके नाम से इन, इनके अपनों को लोग जानते हैं और अपने जो नाम है उसको संभाल कर रखते हैं, कभी भी गलत रास्ते पर नहीं जाते और सफलता प्राप्त करते हैं अपने पुरुषार्थ से। जिस बच्चे का जन्म नवंबर के महीने में होता है, बहुत ही स्थिर और धैर्यवान होते हैं। जीवन में कठिनाइयां तो आती है, लेकिन धैर्य और स्थिर स्वभाव के कारण आसानी से हर कठिनाइयों से बाहर निकल आते हैं। तो नवंबर के महीने में जन्म लेने वाले बच्चे सीधे, सरल, धैर्यवान, बुद्धिमान होते हैं और ये लोग ज़्यादातर जॉब करते हैं। जिनका जन्म दिसंबर के महीने में हुआ है, ये बच्चे दूसरे व्यक्ति के समझ पाने में से अलग होते हैं, दिमाग के बहुत तेज होते हैं, स्थिरता से, समझदारी से हर कार्य को करना पसंद करते हैं, धीरे-धीरे ही सही पर सफलता प्राप्त कर लेते हैं अपने पुरुषार्थ से। तो हर महीने में जन्मे बच्चे की कुछ खासियत होती है, ये हमने आज आपको बताया विस्तार से, जनवरी, फरवरी से लेकर दिसंबर के महीने तक। उम्मीद है आपको पसंद आ रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तब प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।
कि आप बहुत कष्ट है, कर्जा भी बढ़ गया, तकलीफें भी बढ़ गई, बहुत दुख भी बढ़ रहा है, कहीं परिवार सही नहीं चल रहा है, तो प्रयास करते रहा करो।